यूट्यूब पे कबाड़ से जुगाड़ तो हमेशा से ही चलता आ रहा है। मैंने भी कबाड़ से जुगाड़ करके ही अपना गार्डन तैयार किया है। कौन कौन सी चीज़ों का मैंने रीयूज किया है, कैसे कैसे मैंने प्लांटर बनाए हैं, तो आपको इस वीडियो में मैं थ्री DIY planters idea दे रही हूँ जो बिल्कुल फ्री में ही बने हैं। नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। देखिए, गार्डन की शुरुआत हो या गार्डनिंग करनी हो या कबाड़ से जुगाड़ करना हो तो हम घर की वेस्ट चीज़ों का रीयूज़ तो करते ही हैं। तो देखिए, यूट्यूब पे तो बहुत से ऐसी चीज़ें वायरल हैं जो कबाड़ से बनी हुई हैं, यानी कबाड़ से जुगाड़ तो हमेशा से ही चलता आ रहा है और वेस्ट चीज़ों का रीयूज़ करना सभी को ही अच्छा लगता है। अगर आपका गार्डन भी जीरो बजट में यानी लो कॉस्ट में बन जाए तो आप भी खुश हो जाएंगे, आपकी गार्डनिंग भी हो जाएगी। तो मैंने भी ऐसे ही कबाड़ से जुगाड़ करके अपना गार्डन तैयार किया है। ये जो DIY देख रहे हैं, ये सभी शैम्पू की बोतल हो गई, प्लास्टिक की बोतल हो गई, ये हार्पिक की बोतल से मैंने पिकॉक बनाया है। तो ऐसे ही मैंने गार्डनिंग की शुरुआत की थी, यानी बिल्कुल ही कम खर्चे में शुरू की थी। तो कबाड़ से जुगाड़ हमेशा ही चलता है और चलता ही रहेगा। तो अगर आपको DIY planters देखने हैं तो आप मेरे वीडियो को देखते रहें, यानी मेरे साथ बने रहें। मैं 3 DIY इस वीडियो में आपको दिखाने वाली हूँ जो बेकार पड़ी हुई प्लास्टिक बोतल और तेल के जो कैन होते हैं उन्हीं से ही मैंने तैयार किए हैं। ये वाले जो DIY हैं ये मैंने पहले तैयार किए थे। ये सभी प्लास्टिक बोतल के, तेल के कैन के बने हुए हैं। और अगर आप पुराने हैं मेरे सब्सक्राइबर तो आप देखते ही रहते हैं मैं कैसे कैसे जुगाड़ दिखा देती हूँ और थोड़ी सी मेहनत से बना लेती हूँ और उनमें पौधे कैसे लगाती हूँ वो भी आपको पता ही है। तो देखिए, सारा ही चीज़ें यानी घर में जितना भी कबाड़ निकलता है सभी का मैं रीयूज़ कैसे कैसे करती हूँ। कोई भी फास्ट करते हैं तो ये मटकियाँ लेके आते हैं, तो मटकियों का भी ऐसे मैंने रीयूज किया हुआ है। इनमें जेड प्लांट, कोई भी प्लांट आप लगा सकते हैं। अभी मैं आपको 3 DIY दिखाने वाली हूँ। ये जो हैं ये कैन है, तो कैन का रीयूज़ आप कैसे कर सकते हैं। ये गाड़ियों में जो पेट्रोल वगैरह डलता है वही कैन है, इनमें मोबिल वगैरह भी आता है। तो आपके पास अगर ये ऐसे कैन है तो आप कैसे यूज़ कर सकते हैं, आप देखते रहना। ऊपर का पार्ट मैंने कट कर लिया है, दोनों का भी कट कर लिया है। अब इसको थोड़ा सा हम फेस दे देंगे। ये जो कैन है इन पे पेंट करने की भी आवश्यकता नहीं होती क्योंकि ऑलरेडी ये कलर्ड होते हैं। कोई येलो कलर में आता है, कोई ये ब्लू कलर में आता है और ये है ग्रे कलर का। बस इसको कट करना है और फेस बनाना है। ये जो फेस है मैं थोड़ा सा ऐसे ही ये अपना जेंट्स और लेडीज़ का ही बना रही हूँ। तो मैंने देखो फेस थोड़ा सा अलग दिया है, इनका आप एलिफेंट लुक भी दे सकते हैं। तो देखिए ये वेस्ट में ही एक डब्बा था, घी का डब्बा, इसको भी मैंने एक फेस दे दिया है। तो देखिए ये प्यारी सी औरत, खूबसूरत औरत मैंने बनाई है, लेकिन ये ज़्यादा खूबसूरत तो नहीं बनी, लेकिन फिर भी अपने गार्डन में ये आराम से बैठी रहेगी। तो मैंने देखो तेल के जो कैन है इनसे दो बनाए हैं और एक मैंने बेकार में ये घी का डब्बा पड़ा था खाली, इससे बना लिया है। अब हम इनमें पौधे लगाएंगे। देखिए पौधे आप कोई भी लगा सकते हैं, लेकिन मेरे पास जेड का बहुत सारा कलेक्शन है तो उन्हीं को ही मैं लगाती रहती हूँ कटिंग से। और जब अच्छे से ग्रो हो जाएं, ये रूट बाउंड हो जाएं, तो इनको अलग-अलग करके मैं इन वेस्ट चीज़ों में रिपोर्ट कर देती हूँ। तो ये छोटी सी हैंगिंग बास्केट थी, देख सकते हो मैंने ये थोड़े दिन पहले ही लगाए थे, ये पाँच छः छः महीने तो हो चुके हैं इसको मेरे को लगाए। और इसके देखो रूट बाउंड हो गई थी, तो मैं इनको अलग-अलग करके अलग-अलग इनमें अपने कैन में लगा दूंगी। तो आपके पौधे भी बनते रहेंगे। आप कटिंग लगाए, चाहे ऐसे डिवाइड करके पौधे लगाएं, या फिर आप ये अपने छोटे-छोटे कटिंग लगा के इनको रूट बाउंड हो जाते हैं तो अलग-अलग करके इनको आप ढेरों पौधे बना सकते हैं। जैसे मैं ये कटिंग से इसमें लगा रही हूँ, जब इसमें अच्छे से ग्रो होंगे फिर हम रिपोर्ट कर देंगे। तो ये तरीका मेरे को बेस्ट लगता है और कबाड़ से जुगाड़ मैं करती हूँ फ्रेंड्स, तो किसी को अच्छा भी नहीं लगता है। कई बार वीडियो पे कमेंट भी आते हैं कि आपने कबाड़ भर रखा है, बट मेरे को अच्छा लगता है। अगर आपको भी अच्छा लगता है कबाड़ से जुगाड़ करना, कबाड़ से गार्डनिंग करना, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो देखो एक DIY तो मैंने आपको दिखा दिया तेल के कैन का, और वेस्ट ये डब्बा था इनका। तो ये तेल के कैन बहुत सारे थे, पहले भी मैंने ये DIY बनाए हैं। अब हम करेंगे प्लास्टिक बोतल का। तो ये जो प्लास्टिक बोतल है पाँच लीटर की है और इसका भी बहुत ही अच्छा प्लांटर बनाने वाले हैं, बिल्कुल ही अलग सा प्लांटर बनाएंगे जो मेरे गार्डन में है भी नहीं। तो देखिए ऐसे मैंने मार्क किया और फिर इसको कर लेंगे हम कट। कट करने के बाद एक्स्ट्रा जो मेरा प्लास्टिक ऊपर का था उससे मैंने ऐसे ये बना लिए हैं, यानी एक इंच पे छोड़ के ऐसे मैंने पतली पतली इसमें ये कट कर लिए हैं। तो मैंने ये चार फ्रिल टाइप में ही कट किए हैं और ये जो केबल टाई होती हैं इनसे मैंने इसको ज्वाइंट कर लिया है। पहले मैंने छेद किया सभी में और बोतल में भी, फिर इसको ऐसे ज्वाइंट कर दिया। अब इसकी हम बनाएंगे चोंच। तो चोंच भी मैंने वायर की हेल्प से इसमें लगा दी है। अब इसको थोड़ा सा कर लेंगे डेकोरेट। डेकोरेट करने के लिए मैंने ये एनामल कलर का ही यूज किया है। ये विंडो पे और डोर पे करते हैं वो वाला कलर है, ऑयल पेंट भी इसको बोलते हैं। तो ये परमानेंट होता है। जब भी आप प्लास्टिक की बोतल का या कोई भी कैन पे या कोई भी ऐसा वेस्ट चीज़ों पे पेंट करें तो ये वाला ही पेंट करें, क्योंकि ये परमानेंट रहता है। दो तीन साल आपके जो प्लांटर हैं वो आपके गार्डन में बने रहेंगे, ख़राब नहीं होंगे। तो पेंट करने के बाद एक दिन में सूख जाता है और सूखने के बाद मैंने इसमें देखो टेरेस पे आके मिट्टी भर ली और इसमें लगा रही हूँ मैं ये डिवाइड करके ये वाला जो प्लांट है ये है अपना स्पाइडर प्लांट। तो ये एक प्लांट लगा लिया तो ढेरे इससे बन जाते हैं। ये रूट से डिवाइड होते रहते हैं, छोटे-छोटे बेबी प्लांट बनते रहते हैं। ये प्लांट भी मेरा फ्री का है, प्लांटर भी मेरा फ्री का है। तो देखिए ये कर दिया मैंने प्लास्टिक की बोतल से एक जुगाड़ और ये मैंने यहाँ पे इसको रख दिया है। तो देखिए ये जिस पे मैंने रखा रखा है ये है टेबल। टेबल भी मैंने टूटी हुई टाइल से बनाया है, थोड़ी सी सीमेंट यूज की है और चार मैंने बोतल यूज की है। उसी के ऊपर मैंने इसको रख दिया है। फ्री का प्लांटर हमारा बन गया है जो बेकार की प्लास्टिक बोतल से बना है। ये भी मैंने एक बनाया था। अब तीसरा जो DIY है ये मैं कैन का यूज करूंगी। हाल ही में मेरे घर से खाली हुआ है। तेल आता है इसमें, जो मस्टर्ड ऑयल होता है वो वाला आता है। तो इसका मैं थोड़ा सा अलग सा बनाने वाली हूँ। देखिए कई मैंने पिकॉक बनाए हैं, कई मैंने डक बनाए हैं, यानी पांच प्लांटर मेरे ऐसे पाँच लीटर के ऑयल के कैन के बने हुए हैं। यानी ये पांचवा बनेगा और चार मेरे ऑलरेडी पहले से ही हैं। तो वो आपको मैं कई बार दिखाती रहती हूँ। देखिए ऐसे मैं डक इस पे मार्क कर रही हूँ और बहुत सारे हम इस पे डक बनाएंगे। फ्रेंड्स ये जो मैं प्लांटर आपको दिखा रही हूँ इकट्ठे ही दिखा रही हूँ। वैसे हाल ही में मैंने ये बनाए हैं तो आपको मैं सारा कुछ इकट्ठा ही दिखा रही हूँ, क्योंकि आजकल यूट्यूब पे बहुत ज़्यादा ही वायरल हो रहे हैं जुगाड़ और हमेशा होते हैं जुगाड़। चाहे आप कभी भी यूट्यूब पे चेक कर लो, जुगाड़ तो हमेशा ही वायरल होते रहते हैं और जुगाड़ करना सबको ही पसंद भी होता है। देखिए वेस्ट चीज़ों का रीयूज़ किसको पसंद नहीं होता भाई, मेरे को तो पसंद है वेस्ट चीज़ों का रीयूज़, तो मैं ऐसे कर लेती हूँ वेस्ट चीज़ों का रीयूज़। तो मैं गार्डनिंग भी करती हूँ वेस्ट चीज़ों से। और मैंने एक और चैनल पे जो हमारे घर में पुराने कपड़े पड़े हुए होते हैं, पुरानी चीज़ें पड़ी हुई होती हैं, उनको भी मैं रीयूज़ करती हूँ। तो वो मेरा जो चैनल है वो जुगाड़ू पिंकी के नाम से है। अगर आप वहाँ विजिट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। वहाँ पे मैं ओल्ड क्लॉथ का रीयूज़ दिखाती हूँ या कोई भी घर में वे चीज़ें पड़ी हुई होती हैं तो उनसे भी काम की चीज़ें बना ही लेती हूँ। तो कोशिश करती हूँ अगर आपको पसंद आए तो आप वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें और सब्सक्राइब तो आप ज़रूर ही करें। तो देखिए ये हमारे जो डक हैं ये बन के हो गए हैं तैयार और अब इसको थोड़ा सा मैं मार्कर से ही डेकोरेट कर रही हूँ। देखिए बिल्कुल ही अगर आपको डिटेल से देखना है, एक एक चीज़ें अगर आपको समझ नहीं आई मैंने कैसे बनाया है, तो आप मेरे जो मेन जो वीडियो हैं एक एक अलग अलग मैंने बनाई है, उनके लिंक मैं दे दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वहाँ पे आप अच्छे से डिटेल से भी देख सकते हैं। वैसे मैंने अभी फास्टली आपको दिखाया है। तो देखिए ये जो मैंने डक बनाए हैं, ये अच्छे भी लग रहे हैं और हमारा प्लांटर भी बन गया है। देखिए ऐसे मार्कर से ही मैंने इसको थोड़ा सा डेकोरेट किया, आंखें बना दी, नोजी बना दी। अब इसमें देखो मैंने ये छेद करना है और छेद करके हम लगाएंगे प्लांट। तो प्लांट तो मेरा हमेशा से ही फ्री का ही होता है और प्लांटर भी फ्री का ही होता है। तो ऐसे जीरो बजट में आप भी गार्डनिंग की शुरुआत कर सकते हैं या गार्डनिंग करते हैं तो ऐसे वेस्ट चीज़ों का रीयूज कर सकते हैं। अब देखिए ये मैंने भर ली है इसमें मिट्टी और मिट्टी भर के हम ऐसा पौधा लगाने वाले हैं जो मेरे को रोड साइड पे मिला है। देखिए फ्रेंड्स, फ्री का पौधा तो सबको ही फस-, पसंद होता है और अभी जितना चाहे आप कटिंग लगाओ आराम से लग जाती है। ये जो है मिली की कटिंग यानी यूफोर्बिया मिली बोलते हैं इस प्लांट को, और इसकी कटिंग मैंने देखो इसमें लगानी है। ये मेरे को रोड साइड में ही मिली है, कल मैं कहीं कहीं जा रही थी और मेरे को रास्ते में ये कटिंग मिली रोड पे गिरे हुए, तो मैंने उठा ली क्योंकि मेरे को पता था ये जो मिली का प्लांट है ये कटिंग से इजीली लग जाता है। तो किसी के पास ज़्यादा हो गए होंगे कटिंग तो उन्होंने कट करके फेंक दिया होगा। तो देखिए ये जो पौधा है ये कटिंग से आराम से लग जाता है और मेरा फ्री का प्लांटर फ्री का पौधा भी बन जाएगा। छोटी सी कटिंग को भी मैं फेंकती नहीं हूँ, इसको भी लगा लेती हूँ। तो फ्रेंड्स ऐसा जुगाड़ आपको भी पसंद होगा, अगर आपको पसंद है तो आप भी ज़रूर करें ऐसे जुगाड़, यानी कबाड़ में पड़े हुए वेस्ट चीज़ों का आप अपने गार्डन में यूज करें। आपको खुशी भी मिलेगी और आपके पौधे भी बनेंगे और आपके फ्री के प्लांटर भी बनेंगे। तो तीन मैंने DIY आपको दिखाए हैं, जो स्टार्टिंग में मैंने आपको दिखाए हैं वो मेरे पहले के बनाए हुए हैं। छोटे-छोटे ऐसे प्लास्टिक बोतल से और छोटे-छोटे हार्पिक बोतल, कंफर्ट बोतल, ये सभी का मैंने रीयूज किया हुआ है। और ये जो मेरा स्टैंड देख रहे हो सामने, इसी पे मैंने इनको रखा हुआ है। फ्रेंड्स कबाड़ से जुगाड़ आप भी करते रहिए अगर आपको जुगाड़ करना पसंद है, और नहीं पसंद है तो कोई बात नहीं, आप महंगे महंगे गमले भी ला सकते हैं, महंगे महंगे पौधे भी ला सकते हैं, उससे भी गार्डनिंग होती रहती है। तो ये जो है बोर्नवीटा का एक डब्बा था और इसमें देखो मैंने ये नेस्टेशियम का प्लांट लगाया था जो मेरा फ्री में ही बीज से बना था और इसमें फ्लावर भी आ चुका है येलो कलर का। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.